आज से 117 साल पहले 17 दिसंबर 1903 के दिन राइट बंधुओं ऑरविल और विल्बर ने उत्तरी कैरोलिना में राइट फ्लायर नामक विमान से सफल उड़ान भरी थी। विमान 120 फीट की ऊंचाई पर 12 सेकंड तक उड़ा। हवाई जहाज का आविष्कार करने वाले राइट बंधु बचपन से ही कल्पनाशील थे और अपनी कल्पनाओं की उड़ान में उन्होंने हवाई जहाज बनाने का सपना देखना शुरू कर दिया था। राइट बंधुओं ने अपने सपने को साकार देना शुरू कर दिया था। उनके परिवार ने भी उन्हें पूरी मदद दी। लेखिका पामोला डंकन एडवर्ड्स ने अपनी किताब द राइट ब्रदर्स में लिखा है कि विल्बर ने कहा कि हम खुशकिस्मत थे कि हमारा पालन पोषण ऐसे वातावरण में हुआ जहां बच्चों को उनकी बौद्धिक रुचियां और उत्सुकताओं की दिशा में काम करने की आज़ादी मिली हुई थी। बता दें, राइट बंधुओं के आविष्कार को लेकर काफी विवाद भी हुए थे। फ्रांस की एक कंपनी ने भी इस तरह के आविष्कार करने का दावा किया था, लेकिन 1908 में पूरी दुनिया ने राइट बंधुओं के आविष्कार को मान्यता दी।